संस्कृत व्याकरण सीखने के क्रम में आज हम जानेंगे सर्वनाम के विषय में। सर्वनाम का मतलब है सर्व अर्थात सब, नाम अर्थात नाम, संज्ञाएं, ठीक है। तो इस तरह से सर्वनाम की परिभाषा ये बनती है कि वे सभी शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं, ठीक है। जैसे संज्ञा क्या है? बालक, मोहन, राम, ये सब संज्ञाएं हैं, ठीक है। और इसी संज्ञा के स्थान पर यदि हम कोई पद प्रयोग करेंगे, जैसे वह, यहाँ, कहाँ, तो ये सभी क्या कहलाएंगे? सर्वनाम कहलाएंगे। अब एक वाक्य के द्वारा हम ये समझते हैं कि किस तरह से संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग किया गया है। कहा गया है रामः आदर्शः बालकः अस्ति, कि राम एक आदर्श बालक है। रामः मम प्रिय मित्रम अस्ति, राम मेरा प्रिय मित्र है। रामः सर्वेषां गुरुजनानां प्रियो अस्ति, राम सभी गुरुजनों का प्रिय छात्र है। अब इसी वाक्य को हम सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हुए समझते हैं। पहले वाक्य में ये बता दिया कि संज्ञा शब्द क्या है, राम है आदर्श है बालक है अस्ति, कि राम एक आदर्श बालक है। यहाँ पर संज्ञा शब्द क्या है? राम। अब अगले वाक्य से हमने संज्ञा शब्द का प्रयोग नहीं किया, बल्कि उसके स्थान पर सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया। जैसे ऊपर था कि राम है मम प्रिय मित्रम अस्ति, यहाँ कहेंगे सह मम प्रिय मित्रम अस्ति, कि वह मेरा प्रिय मित्र है। फिर आगे उसी तरह सह सर्वेषां गुरुजनानां प्रियो अस्ति, वह सभी गुरुजनों का प्रिय छात्र है। तो आपने देखा कि ऊपर किस तरह से संज्ञा शब्द जो प्रयोग किए गए थे, इनके स्थान पर जिस शब्द का प्रयोग किया गया सह, वह एक सर्वनाम है। तो सर्वनाम शब्द वे होते हैं जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। सर्वनाम शब्दों की एक विशेषता ये भी है कि प्रायः सभी सर्वनाम शब्द मुख्य रूप से विशेषण के रूप में प्रयोग किए जाते हैं और इसीलिए यह आवश्यक हो जाता है कि विशेषण और विशेष्य के बारे में भी हम समझें। विशेष्य और विशेषण में फर्क यही है कि विशेषण उन शब्दों को कहते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं। जैसे हमने एक वाक्य लिया, आदर्शः बालकः, ठीक है। अब यहां पर जो आदर्शः बालकः है, इसमें बालक जो है वो एक संज्ञा है और इस संज्ञा की विशेषता बता रहा है आदर्श शब्द कि बालक आदर्श है। तो आदर्श जो हो वो क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। और वह विशेषण जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताएगा वह संज्ञा या सर्वनाम क्या कहलाएगा? विशेष्य कहलाएगा। मतलब जो विशेषता बताने वाला शब्द होगा वह विशेषण कहलाया जाएगा और जिसकी विशेषता बतलाई जाएगी वह विशेष्य कहलाया जाएगा, ठीक है।
सर्वनाम शब्दों के प्रयोग में भी हमें इसी विशेषण और विशेष्य का ध्यान रखना है। जो वचन या लिंग विशेष्य का होगा, यानी कि संज्ञा या सर्वनाम का होगा, वही वचन और लिंग विशेषण का भी होगा। जैसे आप देखेंगे लिखा है सह नरः। अब नरः जो है उसमें प्रथमा विभक्ति है और एक वचन है, तो यदि हमें विशेषण का प्रयोग करना है तो वह भी हमें प्रथमा विभक्ति के एक वचन का ही प्रयोग करना पड़ेगा। ठीक है, तो वह आ जाएगा सह नरः। उसी प्रकार नारी जो है वह एक स्त्रीलिंग का शब्द है, तो विशेषण भी सा विशे स्त्रीलिंग का ही लाना पड़ेगा। उसी प्रकार तत्फलम, इसमें फलम जो शब्द है वो नपुंसक लिंग का है, इसलिए हमें उसका सर्वनाम जो है और जो उसका जो विशेषण है वह भी हमें नपुंसक लिंग का ही लाना पड़ेगा। ठीक है, तो सर्वनाम शब्दों को समझने के क्रम में एक विशेष बात यह है कि जो लिंग या वचन संज्ञा या सर्वनाम शब्द का होगा उनके विशेषण का भी वही लिंग और वचन होगा। चलिए अब कुछ सर्वनाम शब्दों के बारे में समझते हैं। एक सर्वनाम है अस्मद। अस्मद के रूपों का प्रयोग अपने लिए किया जाता है, जैसे मैं, हम, हमारा, हमारे लिए, मेरे लिए। ठीक है, इन सभी अर्थों को बताने के लिए अस्मत् शब्दों का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, जैसे अहम। अहम माने मैं, अहम पठामि यानी मैं पढ़ता हूं। ठीक है, अब मैं जो है, मेरा नाम जो है वो एक संज्ञा है और उसके स्थान पर मैं शब्द का प्रयोग किया गया है, अहम शब्द का प्रयोग किया गया है, तो इसका मतलब अहम जो है वो एक सर्वनाम है। ठीक है, उसी प्रकार वयम, वयम माने हम सब। उदाहरण क्या है, वयम पठामः, हम सब पढ़ते हैं, तो वयम यहां पर सर्वनाम है। उसी प्रकार अस्माकम माने हमारा, अस्माकम देशः पुरा पराधीनः आसीत्, हमारा देश पहले पराधीन था, तो यहाँ पर हमारा जो है, अस्माकम जो है वो क्या है, एक सर्वनाम है। ठीक है, उसी प्रकार यदि हमें तुम, तुम्हारे लिए और तुम्हारे द्वारा, तुम्हारा, इन सभी अर्थों को बताना हो तो उनके लिए युष्मत शब्दों का प्रयोग किया जाता है। युष्मत माने तुम्हारे लिए, ठीक है, और युष्मत शब्दों के रूप भी उसी तरह बनते हैं, जैसे त्वम, त्वम माने तू या तुम। उदाहरण है त्वम किम पठसि, तुम क्या पढ़ते हो, तो यहां पर त्वम जो है ये एक सर्वनाम है। ठीक है, उसी प्रकार युवाम, युवाम माने तुम दो।
युवाम पाठम पठथः, तुम दोनों पाठ पढ़ते हो। तो यहाँ पर युवाम जो है वो एक सर्वनाम है। उसी प्रकार युष्माकम माने तुम्हारा, अधुना युष्माकम देशः निर्धनः न अस्ति, आज तुम्हारा देश निर्धन नहीं है। तो यहाँ पर युष्माकम जो पद है वो एक सर्वनाम है। ठीक है, उसी प्रकार पुल्लिंग में यदि वह ये सर्वनाम का प्रयोग करना हो, इस अर्थ में सर्वनाम का प्रयोग करना हो, तो उसके लिए है तत् नाम का सर्वनाम। उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। यदि हम बोलेंगे वह बालक, तो वह इसमें सर्वनाम है, संस्कृत में किस तरह बोला जाएगा? सह। सह माने वह। सह बालकः पुस्तकम पठति, वह बालक पुस्तक पढ़ता है। तो यहाँ पर सह जो शब्द है वह एक सर्वनाम है पुल्लिंग के लिए। ठीक है, उसी प्रकार ते, ते माने वे सब, ते बालकाः पुस्तकम पठन्ति, वे सभी बालक पुस्तक पढ़ते हैं। तो यहाँ पर ते जो है शब्द, यह एक सर्वनाम शब्द है। इसी प्रकार यदि स्त्रीलिंग में हमें वह अर्थ में सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना हो तो उसके लिए भी तत् शब्द है। तत् माने वह और स्त्रीलिंग के लिए, जैसे पुल्लिंग में सह बना था उसी प्रकार स्त्रीलिंग में बनेगा सा, ते, ताह। सा माने वह स्त्री या वह लड़की, ते माने वे दो लड़कियां और ताह माने वे सब लड़कियां। उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। सा माने वह, सा बालिका पुस्तकम पठति। ठीक है, सा इसमें सर्वनाम है, इसका मतलब है वह बालिका पुस्तक पढ़ती है। ताहा माने वे सब बालिकाएं, ताहा बालिकाः पुस्तकम पठन्ति, वे सभी बालिकाएं पुस्तक पढ़ती हैं। तो इसमें ताहा जो पद है वो क्या है? एक सर्वनाम शब्द है। उसी प्रकार नपुंसक लिंग में यदि हमें वह शब्द का अर्थ बताना हो तो उसके लिए तद शब्द है। और इसमें प्रथमा और द्वितीया के रूप जो होते हैं ये अलग होते हैं, बाकी के अन्य रूप जो होते हैं वो पुल्लिंग की तरह ही चलते हैं। ठीक है, यानी कि प्रथमा और द्वितीया में बनता है तत्, ते, तानि, और द्वितीया में भी तत्, ते, तानि, और बाकी के जो रूप हैं वो पुल्लिंग की तरह ही चलते हैं। उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। तद माने वह नपुंसक लिंग का, तो तत् मम पुस्तकम अस्ति। अब पुस्तकम जो है वो एक नपुंसक लिंग है का शब्द है, तो उसके लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग किया जाएगा वो है तत्। तत् माने वह पुस्तक मेरी है। उसी प्रकार तानि, तानि माने वे सब, तानि मम पुस्तकानि सन्ति, वे सभी पुस्तकें मेरी हैं। तो यहाँ पर तानि शब्द जो है वो एक सर्वनाम शब्द है और नपुंसक लिंग सर्वनाम का शब्द है।
इसी प्रकार यदि हमें यह अर्थ में सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना हो तो एतद नाम के सर्वनाम का प्रयोग हम करेंगे। एतद सर्वनाम का अर्थ होता है यह। उदाहरण के माध्यम से इसको समझते हैं। जैसे है एषः। एषः माने यह। एषः अश्वः अस्ति, यह घोड़ा है। तो यहाँ पर एषः जो है ये एक सर्वनाम है। उसी प्रकार एते अश्वाः सन्ति, ये सब घोड़े हैं। तो एते जो शब्द है यह एक सर्वनाम है यह अर्थ में। स्त्रीलिंग में भी इसी तरह से रूप बनेगा एतत्, लेकिन यहाँ पर बन जाएगा एषा। जैसे एषा अध्यापिका अस्ति, एषा अध्यापिका क्योंकि स्त्रीलिंग का शब्द है, उसी प्रकार एषा यह भी स्त्रीलिंग का प्रयोग किया जाएगा, तो एषा अध्यापिका अस्ति, यह अध्यापिका है। उसी प्रकार नपुंसक लिंग में यदि हमें यह अर्थ में सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना हो तो उसमें रूप बनता है एतत्, एते, एतानि। ठीक है, और इसको उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे तो बहुत इसके उदाहरण बन सकते हैं, जैसे एतानि मम पुस्तकानि अस्ति या फिर एतत् फलम अस्ति, यह फल है। एतानि फलानि सन्ति, एतानि माने ये सब, फलानि माने फल हैं, ये सब फल हैं। तो इस तरह से यह और वह अर्थ को बताने के लिए सर्वनाम शब्दों में एतत् और तत् शब्दों का प्रयोग किया जाता है। यदि हमें प्रश्नवाचक अर्थों के लिए सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना हो, जैसे कि क्या, कौन, तो इसमें पुल्लिंग में किम शब्द का प्रयोग किया जाता है और रूप बनते हैं कह, कौ, के। ठीक है, जैसे कह माने कौन पुल्लिंग में, एषः कह, यह कौन है। ठीक है, या फिर एते, एते बालकाः, ये सब लड़के हैं, यह तो इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, उसी प्रकार कौ माने कौन द्विवचन में और के माने कौन बहुवचन में, जैसे कि तत्र के संति, वहां कौन है। ठीक है, उसी प्रकार यदि हमें स्त्रीलिंग में कौन अर्थ में सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना हो तो यहां पर रूप बनता है का, के, काहा। और इस तरह से इनके उदाहरणों को यदि हम समझने का प्रयास करेंगे तो हम कह सकते हैं जैसे एषा का, यह कौन है स्त्रीलिंग में। एषा शब्द के प्रयोग से आप समझ जाएंगे कि किसी स्त्रीलिंगवाची संज्ञा या सर्वनाम के बारे में पूछा जा रहा है। ठीक है, एते माने ये दो, एते बालिके, ये दो बालिकाएं हैं। तो उसी इस प्रकार से का माने कौन, ठीक है, एक वचन में के माने कौन द्विवचन में स्त्रीलिंग के लिए, और काह माने कौन बहुवचन में स्त्रीलिंग के लिए। तत्र के बालिके गते, वहां पर कितनी बालिकाएं गई, वहां कौन दो लड़कियां गई, इस अर्थ को बताने के लिए यहाँ पर के नाम के सर्वनाम का प्रयोग किया गया। और नपुंसक लिंग में बनता है किम के कानी, ठीक है, इस तरह से, जैसे कि एतत् किम अस्ति, यह क्या है। तो किम शब्द के प्रयोग से हम समझ जाएंगे कि किसी नपुंसकलिंग अर्थ में संज्ञा या सर्वनाम शब्द के लिए किम शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। यह क्या है, एतानि कानि संति, ये सब क्या है। तो एतानि कानि ये सभी नपुंसक लिंग के शब्द हैं, तो इसलिए एतानि कानि जो है वो एक नपुंसक लिंग के सर्वनाम शब्द कहे जाएंगे। तो इस प्रकार से आज हमने सर्वनाम शब्दों के बारे में विस्तृत रूप से जाना। धन्यवाद।